आज बनाएंगे मंचूरियन, तो मंचूरियन में ले लिए हैं पत्ता गोभी काट करके, फुल गोभी जिसको हम गरम पानी में खौला करके रख लिए हैं, इधर हमको नमक चाहिए, आरा रोट पावडर चाहिए, आरा रोट पावडर, मैदा, टोटो, कैचप चाहिए, और च चिली सॉस चाहिए, सोया सॉस चाहिए, तो देखिए, हम सारे सॉस को रख लिए हैं, और जो हमारे पास एबलेबल सबजी है, उसी से हम बनाएंगे, यह सारे समागरी को हम रख लिए हैं, हिंग जरूर डालेंगे, थोड़ा सा, हिंग हम जरूर डालेंगे, सुपाच्य होत कटोरा में डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक डाल, नमक हम अभी ही डालेंगे ताकि सारे सबजी में स्वाद आए मैद अवरा रोट मिला करके हम डालेंगे इसको सांते समय मंचुरियन का डो बनाते समय थोड़ा सा सोया सौस डालना जरूरी है इसमें कलर भी आएगा और स्वाद भी आएगा कलर और स्वाद दोनों आएगा थोड़ा सा हम कैचप डालेंगे चिल्डी सॉस डालेंगे अब इसको हम हाथ से अच्छे से मिलाएंगे तो इसका हम डो बला करके आपको दिखाते हैं देखिए सारे सॉस को और सबजी को एकठा कर दिये कितने मुताबिक छोटा बड़ा आप कर सकते हैं मंचुरियन को तो मंचुरियन अच्छे से गोल होने लगा है अब इसको हम तेल में तलेंगे सारे मंचुरियन का बॉल बना लेते हैं उसके बाद तेल में हम तलेंगे मंचुरियन का बॉल बना लेना है अत्ता लेंगे मंचुरियन का बॉल बना लिये है इधर तेल गरम हो गया है अब इसमें हम बॉल को डालेंगे इसको तेल पूरा हीट करना है कम गरम में यह अच्छा से नहीं तलेंगे अब इसका हम तंप्रेचर को कम कर देंगे ताकि भीतर में कच्छा न रहे तब तंप्रेचर को हम कम करेंगे देखिए मंचुरियन कितने अच्छे से तल रहे है ज्यादा मैदा नहीं है ज्यादा आरा रोट नहीं है बस इसको बैंडी होने भर हम इसमें सारे सामागरी को मिलाएं है तेखिए मंचुरियन बॉल बन करके तयार हो गया है अब इसको हम निकाल देंगे सारे बॉल्स को हम निकाल देंगे एक्स्ट्रा तेर हम हटा देंगे यह सारे मंचुरियन्स बॉल बन करके तयार हो गए है मंचुरियन बॉल तो बहुत है अच्छे से बन करके तयार हो गए है आरा रोट पाउडर जिसमें हम पानी डालेंगे और इसका घोल बनाएंगे घोल बनाएंगे इधर रख लिए है हरी मिर्ची देर सारा लसुन और प्याज तो इसको हम लसुन को हम तेल में डालेंगे यह जल गवा है है चानीज पुड में बहुत सारा लसुन पढ़ता है बहुत सारा लसुन प्याज अजीनो मोठो तो अजीनो मोठोत तो मैं नहीं दालूंगे इधर मकई भी पका ले रहा है, काम का टाइम में, ब्रेकफास्ट में मकई पकाया हुआ, बहुत ही अच्छा लगता है, इधर मंचुरियन तैयार कर लेंगे, इसका गोल भी हम तैयार कर लिए, और इधर रख लिए हैं, सोया सॉस, टोमेटो सॉस और चिल्डी सॉस, तो पहले लसुन को देख लेते हैं, लसुन जल गया है, इसमें डाल देंगे हम, प्याज, बहुत ज्यादा लाल में करना है प्याज को, देखिए लगत प्याज भून रहा है, इसमें थोड़ी सी हम चीनी डालेंगे, और थोड़ी सी नीमग, स्वाद अनुसार नमक डालना है, और चीनी थोड़ी की बाइडेंज के लिए डालना है, इसमें सिम्ला मिक्स भी पड़ता है, और बिंच भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास नहीं था, इसलिए हम नहीं डालेंगे, विसमें हम तोमेतों सास दालेंगे, और इसमें हम तोमेतों सास दालेंगे, आप सोया सास दालेंगे, अब इसमें हम आरारोट पाउडर डाल देंगे, देखिए, इसमें हम बॉल्स को डाल दिये हैं, ताकि सारे बॉल्स में मसाला अच्छे से पीले, और मंचुरियन बॉल्स बन करके, इसको बनाने में ज्यादा मेहनत नहीं है, मंचुरियन बॉल्स बनाने में थोड़ी सी समय लगता है, देखिए, मंचुरियन कीतना अच्छा से बन करके तयार होगाma, इसको हम आफ कर देते हुएं, अब सर्व करके आप हम आपको दिखाएंगे, ए मंचुरियन का वीडियो कैसा लगा bin, देखिए कितने अच्छे इसमें रस पी लिए हैं मंचुरियन का वीडियो कैसा लगा लाइक करें सस्क्राइब करें सेर करें धन्यवाद